Primary angle closure disease, इसे पहले primary angle closure glaucoma कहा जाता था। अभी हम ग्लोकोमा नए क्लासिफिकेशन के हिसाब से नहीं कहेंगे। ग्लोकोमा तभी यूज करना है जब ऑप्टिक डिस्क चेंज मिलेगा और विजुअल फील्ड डिफेक्ट मिलेगा तो ही यूज करेंगे। तो प्राइमरी एंगल क्लोजर डिसीज कहा जाता है। इसमें जो क्रोनिक केस है, एसिम्टोमेटिक केस वो ज़्यादा पाए जाते हैं, जो सिम्टोमेटिक एक्यूट केस है वो कम पाए जाते हैं। आगे रिस्क फैक्टर, ये क्यों डेवलप होता है? एज एक रिस्क फैक्टर है। ये मोर पाया जाता है सिक्स और सेवेंथ डिकेड ऑफ लाइफ में। सेक्स की बात की जाए तो ये फीमेल में ज़्यादा पाया जाता है। रेस की बात की जाए, एग्जाम्पल के लिए ये चाइनीज में ज़्यादा पाया जाता है और ब्लैक्स में कम पाया जाता है। एनाटॉमिकल फैक्टर की बात की जाए तो जिसमें आईबॉल स्मॉल रहेगी, एग्जाम्पल के लिए हाइपरमेट्रोपिया में, तो ये ज़्यादा पाया जाएगा। सेकंड, लेंस जो है वो लार्ज है तो ज़्यादा पाया जाएगा। सिलियरी बॉडी आगे प्लेस है तो ज़्यादा पाया जाएगा। सिलियरी बॉडी में आयरिस आगे है तो ज़्यादा पाया जाएगा। और साथ ही साथ जब कॉर्निया स्मॉल हो तब ज़्यादा पाया जाएगा, तो ज़्यादा पाया जाएगा। तो ये अलग अलग रिस्क फैक्टर है। पैथोजिन मैकेनिज्म क्या होती है? पैथो मैकेनिज्म की बात की जाए तो जो प्राइमरी एंगल क्लोजर है ये क्यों डेवलप होता है, इसके तीन मैकेनिज्म है। पहली मैकेनिज्म है प्यूपिलरी ब्लॉक, सेकंड मैकेनिज्म है प्लेटू प्लेटो आयरिस और तीसरी मैकेनिज्म है फेकोमॉर्फिक। तो सबसे पहले प्यूपिलरी ब्लॉक क्या होता है, हमें पता है जब जो प्यूपिल है वो स्लाइड डायलेट होगी, पार्शियली डायलेट होगी तो क्या होगा? यदि प्यूपिल स्लाइड डायलेट होगी तो जो प्रीडिस्पोज फैक्टर है उसमें जो कैप्सूल, जो लेंस का कैप्सूल है और आयरिस जो है उसमें अपोजिशन होता है, वो पास आएंगी तो उससे क्या होगा, ये प्यूपिल ब्लॉक हो जाएगी। इससे क्या रहेगा, क्या रहेगा, जो एक्वस है वो एक्यूमुलेट होता रहेगा और लगातार एक्वस एक्यूमुलेट हुआ यहाँ तो इस एंगल को क्या कर देगा, वो बंद कर देगा। तो किन कंडीशन में जो प्यूपिल जो है वो डायलेट होती है, इसके रीजन अलग अलग हो सकते हैं। फिजियोलॉजिकल रीजन हो सकता है। फिजियोलॉजिकल रीजन क्या है, एग्जाम्पल के लिए डिम लाइट में पढ़ रहे हैं या फिर सिनेमा है वहां डार्क रूम है, या फिर टेलीविजन देख रहे हैं डार्क रूम में, या फिर स्ट्रेस की कंडीशन है, सिंपैथेटिक ओवर स्टिमुलेशन है तो प्यूपिल डायलेट होता है। या फिर हम ड्रग यूज की है, जैसे मिड्रिएटिक ड्रग यूज की है, मिड्रिएटिक ड्रग यूज की है जैसे कि कि कौन सी मिड्रिएटिक ड्रग, जैसे कि अपनी एट्रोपिन हुआ, टोपिकामाइट हुआ, साइक्लोपेंटोलेट हुआ, फिनाइलेफ्रिन हुआ, तो ये मिड्रियासिस करते हैं, तो ये भी प्रीडिस्पोज फैक्टर का काम करेंगे। और क्या हो सकता है, प्लेटो आयरिस और बालसाल्वा मैनूवर हो सकता है। ये पहला केस होगा प्यूपिलरी ब्लॉक होने का। दूसरा है प्लेटो आयरिस। प्लेटो आयरिस क्या होती है, जो सिलियरी बॉडी होती है वो एंटीरियर प्लेस होती है तो वह एंगल को ब्लॉक करती है। या फिर जो सिलियरी बॉडी है उसमें आयरिस एंटीरियर एडहेशन होता है उसका, तो वो प्लेटो आयरिस होती है, उसमें भी एंगल क्लोजर डिसीज पाई जाती। अब है फेकोमॉर्फिक। फेकोमॉर्फिक क्या है? जैसे कि हमें पता है कैटरेक्ट जो होता है उसमें लेंस जो है वो स्वेल होता है, तो लेंस जब स्वेल होगा तो वो क्या कर सकता है, खुद ये प्यूपिल को ब्लॉक कर सकता है अगर ये हुआ तो, या फिर या फिर ये खुद ही इतना लार्ज साइज हो जाएगा कि एंगल को ब्लॉक कर देगा। तो ये जो है मैकेनिज्म है प्राइमरी एंगल क्लोजर डिसीज के डेवलप होने की। आगे I S G E O classification के हिसाब से जो इसे जो डिसीज है इसे तीन ग्रुप में डिवाइड किया गया है। Primary angle closure suspected, तीनों में primary angle closure, primary angle closure, primary angle closure रहेगा, बस पहले में सस्पेक्टेड रहेगा, दूसरे में प्राइमरी एंगल क्लोजर ही रहेगा, तीसरे में primary angle closure glaucoma रहेगा। पुराने क्लासिफिकेशन के हिसाब से चार ग्रुप में थे, एक लेटेंट था, लेटेंट इसमें आएगा सस्पेक्टेड में, सब एक्यूट और एक्यूट थे जो कि इसमें आएंगे प्राइमरी एंगल क्लोजर में, और उसमें जो क्रोनिक केस है वो इसमें आएंगे primary angle closure glaucoma में। ये वो कन्वेंशनल क्लासिफिकेशन था, अभी हमें यही पढ़ना है। तो जो प्राइमरी एंगल क्लोजर सस्पेक्टेड है उसके बारे में पढ़ते हैं। जो प्राइमरी एंगल क्लोजर सस्पेक्टेड है, अब सस्पेक्टेड क्यों बोल रहे हैं, क्यों? क्योंकि इसमें कोई सिम्टम नहीं है। ये तो तीन कारणों से आ सकता है अपने पास, तो हमें मिल गया। कैसे? इस आंख में अटैक था तो हमने इसको चेक करा तब ये मिल सकता है, या फिर जो ग्लोकोमा की स्क्रीनिंग प्रोग्राम चलते हैं उसमें ये डायग्नोस हो गया, या फिर तीसरा केस क्या हो सकता है जिसमें ये हो सकता है, या फिर वो अदर ओकुलर डिसीज की वजह से आया है। तो इन केस में अपन ने आई का एग्जामिनेशन करा तो उसमें ये प्रीडिस्पोज निकला, मतलब जैसे उसमें एंगल जो निकला वो क्लोज निकला, बाकी उसमें कोई सिम्टम नहीं थे। तो जैसे इसमें सिम्टम एब्सेंट थे, साइन की बात की जाए तो इसमें इलिप्स साइन मिलता है। इलिप्स साइन क्या होता है, जब टेम्पोरल से लाइट देते हैं तो नेजल साइड पे शेडो दिखती है जो कि नॉर्मल नहीं दिखती है। तो इसमें दिखेगी क्यों? क्योंकि एंटीरियर चेम्बर क्या हुआ है, उसकी लेंथ, एक्सियल लेंथ कम हो गई होगी, कम होती है, तो ये एक सस्पेक्टेड केस है। दूसरा स्लिट लैंप एग्जामिनेशन करेंगे तो उसमें भी डिक्रीज मिलेगी एंटीरियर चेम्बर की डेप्थ, तो ये साइन मिलेंगे अपने को। अपन कब डायग्नोसिस करेंगे, यहां पर बहुत ही इंपॉर्टेंट है डायग्नोस्टिक क्राइटेरिया। ये मोस्ट इंपॉर्टेंट फैक्टर है प्राइमरी एंगल क्लोजर डिसीज में कि हमें डायग्नोस्टिक क्राइटेरिया पता होना चाहिए तीनों के, प्राइमरी एंगल क्लोजर सस्पेक्टेड के, प्राइमरी एंगल क्लोजर के, primary angle closure glaucoma के। हम डायरेक्ट देख लेते हैं, शुरू में तीनों को ही साथ में देख लेते हैं। पहला अपन बात करेंगे, हर एक में अपन बात करते हैं। पहला कि जो एंगल होगा वो 270 डिग्री से ज्यादा होगा, गोनियोस्कोपी पे अपन एंगल देखेंगे। हम पेरिफेरल एंटीरियर साइनी को देख की को देखेंगे, इसमें हो भी सकती है और नहीं भी। तीसरा हम देखेंगे इंट्राओकुलर प्रेशर को, बड़ा होगा कि नहीं, बड़ा तो मिलेगा ही अपने को, लेकिन बड़ा नहीं भी हो सकता है। और चौथा हम देखेंगे ऑप्टिक डिस्क चेंज को, और पांचवा हम देखेंगे विजुअल फील्ड चेंज को, तो कि विजुअल फील्ड डिफेक्ट है कि नहीं। ये पांच मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट है प्राइमरी एंगल क्लोजर डिसीज में। एक बार और गोनियोस्कोपी पे एंगल देखेंगे, दूसरा साइनिकी को देखेंगे, तीसरा आईओपी को देखेंगे, चौथा अपन ऑप्टिक डिस्क को देखेंगे, पांचवा हम विजुअल फील्ड को देखेंगे। तो हम सभी के देख लेते हैं। जैसे एंगल क्लोजर सस्पेक्टेड है उसमें क्या रहेगा, उसमें पहली चीज मिलेगी कि उसमें गोनियोस्कोपी पे, स्कोपी पे डायग्नोस्टिक क्राइटेरिया कि उसमें एंगल ज़्यादा मिलेगा, बाकी चारों चीज़ें उसमें एब्सेंट रहेगी। मतलब इसमें साइनिकी नहीं पाए जाते हैं, इसमें आईओपी देखेंगे तो इसमें नॉर्मल रहेगा, इसमें ऑप्टिक डिस्क चेंज नहीं रहेगी, नॉर्मल रहेगी, और इसमें विजुअल फील्ड डिफेक्ट भी नहीं देखा जाएगा। बस एक गोनियोस्कोपी पे एंगल ज़्यादा होगा। जो अपना प्राइमरी एंगल क्लोजर है उसमें हम देखेंगे तो गोनियोस्कोपी पे एंगल अपने को क्या मिलेगा, 270 से ज़्यादा मिलेगा, और क्या मिलेगा अपने को साइनिकी मिलेगी, और क्या मिलेगा अपने को आईओपी राइस मिलेगा। बाकी दो चीज अपन नहीं मिलेगी। क्या नहीं मिलेगी, विजुअल फील्ड डिफेक्ट नहीं मिलेगा और ऑप्टिक डिस्क चेंज नहीं मिलेगी। इसीलिए तो हमने यहाँ ग्लूकोमा शब्द यूज नहीं किया। क्यों? क्योंकि ग्लूकोमा होने के लिए जरूरी है ऑप्टिक डिस्क चेंज होना और विजुअल फील्ड चेंज होना। तो जो अपन ने इसमें ग्लोकोमा बोल दिया तो इसमें सब चीज मिल गई। इसमें गोनियोस्कोपी पे एंगल 270 से ज्यादा मिलेगा, पेरिफेरल एंटीरियर साइनिकी मिलेगी, आईओपी राइस मिलेगा, ऑप्टिक डिस्क चेंज मिलेगी और विजुअल फील्ड डिफेक्ट मिलेगा, तभी हमने ग्लोकोमा बोल दिया। तो ये सभी के अपन डायग्नोस्टिक क्राइटेरिया पढ़ चुके हैं। जनरली जो प्राइमरी एंगल क्लोजर सस्पेक्टेड है वो अपन ने देखा कि क्यों आया था जो पेशेंट, इसमें सिम्टम एब्सेंट थे, क्या क्या साइन थे, एलिप्स साइन और स्लिट लैंप पे हमने एग्जामिनेशन करा तो हमने ये देखा कि डिक्रीज थी एंटीरियर चैम्बर डेप्थ। हमने डायग्नोस्टिक क्राइटेरिया भी पढ़ चुके हैं। क्या थे डायग्नोस्टिक क्राइटेरिया? गोनियोस्कोपी पे 270 से ज़्यादा एंगल पाया जाएगा, कोई भी पेरिफेरल एंटीरियर साइनिकी नहीं रहेंगे, आईओपी क्या रहेगा, नॉर्मल, ऑप्टिक डिस्क चेंज क्या रहेगा, नॉर्मल, विजुअल फील्ड डिफेक्ट क्या रहेगा, नॉर्मल। आगे है मैनेजमेंट। इसमें हम क्या मैनेजमेंट करेंगे, हम पहले चेक करेंगे कि यह ओरिजिनल में क्या सस्पेक्टेड केस है कि नहीं। तो हम primary angle closure suspected case है कि नहीं, इसे डायग्नोस करने के लिए क्या किया जाता है, प्रोवोकेशन टेस्ट किया जाता है। प्रोवोकेशन टेस्ट दो तरह से कर सकते हैं, प्रोन डार्क रूम टेस्ट और दूसरा होता है मिड्रिएटिक प्रोवोकेशन टेस्ट। तो ये जो प्रोन डार्क रूम टेस्ट है यही किया जाता है, क्यों? क्योंकि ये फिजियोलॉजिकल है। जबकि जो मिड्रिएटिक जो टेस्ट है प्रोवोकेशन, उसमें ड्रग देनी पड़ती है अपने को, तो अपन फिजियोलॉजिकल टेस्ट करते हैं। क्या होता है प्रोन डार्क रूम टेस्ट? इसमें क्या करते हैं, पहले हम बेसलाइन आईओपी मेजर करते हैं, उसके बाद पेशेंट को डार्क रूम में प्रोन पोजीशन में आ, मतलब वो सोए सोएगा कितने देर के लिए, एक घंटे के लिए। पर वो आंख मतलब उसमें ये है कि वो ज़रूरी ये है। फिर से जो प्रोवो प्रोन डार्क रूम टेस्ट, इसमें क्या करते हैं, हम शुरू में बेसलाइन आईओपी मेजर करते हैं, उसके बाद जो पेशेंट है वो डार्क रूम में जाएगा और प्रोन पोजीशन में वो लेट जाएगा, वो सोएगा नहीं, वो जागा रहेगा। और डार्क रूम में क्या होगा, एक घंटे के बाद जब वो आएगा तो हम आईओपी मेजर करेंगे दोबारा। यदि आईओपी 8 एम एम एच जी से ज़्यादा है तो ये डायग्नोस्टिक हो जाएगा primary angle closure suspected का। और दूसरा है इसमें ये क्यों उसका हम चेक कर रहे हैं, क्यों उसमें बड़ा होगा, उसका कारण ये है कि डार्क रूम में जो है वो फिजियोलॉजिकल मिड्रियासिस का काम करते हैं, उसने एंगल क्लोज करा होगा तो उस वजह से आईओपी राइज हुआ होगा। तो अगर उसमें एट एम एम से ज़्यादा निकला तो वो डायग्नोस्टिक हो गया angle primary angle closure suspected का। इसमें क्या करते हैं मिड्रिएटिक टेस्ट में, वो ही है मिड्रियासिस करने के लिए ड्रग दिया जाता है। मिड्रिएटिक में हम अकेला बीक मिड्रिएटिक पिलोकार ट्रोपिकामाइड अकेला यूज कर सकते हैं, या फिर हम एक मियोटिक्स जैसे फिनाइल फिनाइलेफ्रिन और उसको यूज कर सकते हैं अपना पिलोकार्पि साइक्लोपेंटोलेट का। तो यहाँ की जगह साइक्लोपेंटोलेट और फिनाइलेफ्रिन का यूज किया जाता है। तो आगे अगर अपन बात करें तो ये अपन ने उसमें भी इसमें भी यही है, एट एम एम एच से ज़्यादा आया तो वो डायग्नोस्टिक है प्राइमरी एंगल क्लोजर सस्पेक्टेड का। आगे पीरियोडिक फॉलोअप किया जाता है, पीरियोडिक फॉलोअप करेंगे और पेशेंट को समझाएंगे कि इसमें ये सिम्टम रहेंगे, तो अगर वो सिम्टम उन्हें मिल रहे हैं तो फिर उन्हें दोबारा अपन चेक करेंगे फिर से। आगे है प्रोफाइलेक्टिक। यदि अपन ने देखा था कि जो केस था सस्पेक्टेड वाला वो एक आंख में क्या था, उसका ग्लोकोमा था, primary angle closure glaucoma भी हो सकता है या फिर प्राइमरी एंगल क्लोजर का केस था, एक्यूट कंजेस्टिव ग्लोकोमा का टेस्ट था, तो हम दूसरी आंख जो कि नॉर्मल है अभी उसमें भी लेजर आइरिडेक्टोमी कर देंगे। क्यों इसमें क्यों कराइए, तो नॉर्मल थी, इसलिए करते हैं क्योंकि विद इन फाइव ईयर फिफ्टी परसेंट मतलब फिफ्टी परसेंट चांस है कि उसमें भी अटैक आएगा, तो इसलिए हम प्रोफाइलेक्टिक लेजर आइरिडेक्टोमी करते हैं फेलो आई में। अब हम देख रहे हैं प्राइमरी एंगल क्लोजर। जो प्राइमरी एंगल क्लोजर है ये सबसे मेन हैगा, इसे ही एक्यूट कंजेस्टिव ग्लोकोमा कहा जाता है। जो प्राइमरी एंगल क्लोजर है इसमें जो अपना जो ओकुलर इमरजेंसी है, ओकुलर इमरजेंसी में इसमें क्या सिम्टम रहेंगे, इसमें पेन रहेगा, नोजिया रहेगी, वोमिटिंग रहेगी, रेडनेस रहेगी और लेक्राइमेशन रहेगा, प्रोग्रेसिव इम्पेयर विजन होगा, कलर हेलोज दिखेंगे। वो पास्ट हिस्ट्री दे सकता है कि उसे सब एक्यूट अटैक आए थे पहले। आगे यदि अपन बात करें, ये इंपॉर्टेंट है, इसमें पेन मिलेगा, विजन इसमें इम्पेयर होगा, रेडनेस मिलेगी। साइन क्या रहेंगे, साइन इसमें जो है लिड लिड जो होगी वो क्या हो जाएगी, कंजेस्टेड। जो कॉर्निया है वो क्या मिलेगी, कॉर्निया जो कॉर्निया है वो एडिमेटस मिलेगी, लिड एडिमेटस मिलेगी, कंजक्टाइवा कंजेस्टेड मिलेगी। उसमें एंटीरियर चैम्बर देखेंगे तो वो क्या हो जाएगा, सेलो हो जाएगा। आगे यदि प्यूपिल देखेंगे तो सेमी डायलेटेड मिलेगी और आईओपी जो रहेगा बहुत ही बढ़ जाएगा, फोर्टी बिटवीन फोर्टी से सेवेंटी एम एम एच जी के बीच अपने को मिलेगा। डीडी इसकी क्या होगी, ये एक्यूट कंजेस्टिव जो ग्लोकोमा है उसकी डीडी पहली डीडी हो सकती है, चूंकि इसमें रेडनेस है तो एक्यूट रेड आई की डीडी मिल सकती है। हमें एकदम से रेड आई किस में और कंडीशन में मिलती है, हमें पहला मिल सकता है एक्यूट कंजक्टिवाइटिस में और दूसरे हमें मिलती है एक्यूट आइरिडोसाइक्लाइटिस में। तो अब सेकंड है एक्यूट सेकेंडरी ग्लोकोमा से भी डिफरेंशिएट करने की जरूरत है।
एक्यूट सेकेंडरी ग्लूकोमा कौन से होंगे, जैसे कि नियोवेस्कुलर ग्लूकोमा हो सकता है या फिर फेकोमॉर्फिक ग्लूकोमा हो सकता है जो कैटरेक्ट के बाद डेवलप होता है, और तीसरा जो हो सकता है मतलब फेकोमॉर्फिक ग्लूकोमा हो सकता है। तो ये हमने क्या देख लिया, ये डीडी देख ली, और इसकी डायग्नोसिस जो है एक्यूट कंजेस्टिव ग्लूकोमा की वो क्लिनिकल ही अपन बना देते हैं, बस इनसे डिफ्रेंशिएट करने की जरूरत होती है। डायग्नोस्टिक क्राइटेरिया हम पढ़ चुके हैं, क्या है अपन बिना देखे बोल सकते हैं। गोनियोस्कोपी पे 270 से ज़्यादा मिलेगा, पेरिफेरल एंटीरियर साइनिकी प्रेजेंट होंगे, आईओपी जो है वो राइज रहेगा, ऑप्टिक डिस्क और विजुअल फील्ड डिफेक्ट मिलेंगे क्या, नहीं, नॉर्मल रहेगा। मैनेजमेंट के लिए क्या कर देंगे, ये ओकुलर इमरजेंसी है, सबसे पहले इसमें आईओपी बढ़ा है उसको अपने को डिक्रीज करना है। आईओपी डिक्रीज करने के लिए हम आईवी मैनिटोल यूज करते हैं, और क्या यूज करते हैं, ओरल ग्लिसरॉल यूज करते हैं, और क्या यूज कर सकते हैं, एंटी ग्लोकोमा ड्रग यूज करते हैं जैसे एसिटोजोलामाइड यूज किए हैं, बीटा टिमोलोल यूज करते हैं, प्रो, प्रोस्टाग्लैंडिन एनालॉग यूज करते हैं। तो इमीडिएट मेडिकल थेरेपी देना है, ये पहला है टू रिड्यूस आईओपी। आगे है डेफिनेटिव ट्रीटमेंट क्या है, इसमें क्या आयरिस ने वो प्यूपिल को ब्लॉक कर दिया था, तो जो प्यूपिलरी ब्लॉक है उसमें हम लेजर आयरिडेक्टोमी करते हैं, ये मेन डेफिनेटिव ट्रीटमेंट है। इसमें क्या करते हैं, लेजर पेरिफेरल आयरिडेक्टोमी करते हैं। अगर इससे काम नहीं चल रहा है तो फिल्ट्रेशन सर्जरी मतलब ट्रेवेकुलेक्टोमी करते हैं। और हमने पहले ही बोल दिया है कि यदि इस आंख में अटैक है तो दूसरी आंख में भी आयरिडेक्टोमी कर देंगे लेजर। क्यों? क्योंकि उसमें चांसेस है कि एक्यूट अटैक आ जाएगा उसमें, with in five year fifty percent chance है। तो प्रोफाइलेक्टिव कर लेंगे अपन फेलो आई में लेजर आयरिडेक्टोमी और आईओपी मैनेजमेंट करते रहेंगे दोनों आई में। अब है यदि जो ये केस है प्राइमरी एंगल क्लोजर का, यदि हमने इसे ट्रीट नहीं किया तो क्या होगा, साइनिकी डेवलप हो जाएंगे, तो फिर जो प्राइमरी एंगल क्लोजर बन जाएगा लगातार आईओपी राइज होने की वजह से। तो क्लिनिकल फीचर क्या रहेंगे इसमें, सिमिलर रहेंगे clinical feature primary open angle glaucoma की तरह ही फीचर रहते हैं, ओपन एंगल की तरह, एक्सेप्ट इसमें एंगल क्लोज रहेगा। इसमें आई बॉल जो होगी वो वाइट रहेगी और इसमें पेन नहीं होगा, ये पेनलेस कंडीशन है और कोई भी कंजेशन अपने को नहीं मिलेगा। डायग्नोस्टिक क्राइटेरिया हम कर चुके हैं, इसमें सभी मिलेगा। एंगल गोनियोस्कोपी पे 270 से ज़्यादा मिलेगा, पेरिफेरल एंटीरियर साइनिकी प्रेजेंट हो गए, आईओपी बड़ा मिलेगा, विजुअल ऑप्टिक डिस्क में अपने को डैमेज मिलेगा, कपिंग दिखेगी जिसे बोलते हैं ग्लोकोमेटस कपिंग, और विजुअल फील्ड डिफेक्ट मिलेगा। और विजुअल फील्ड डिफेक्ट किसकी तरह रहेगा, प्राइमरी ओपन एंगल ग्लोकोमा की तरह रहेगा। मैनेजमेंट के लिए क्या करते हैं, लेजर आइरिडेक्टोमी करते हैं विद और without medical treatment. Filtration surgery कर सकते हैं जैसे ट्रेबेकुलेक्टोमी, और वही अपन ने बोल दिया था prophylactic laser iridectomy of fellow eye. अब है यदि अपना जो primary angle closure glaucoma develop हो गया है, यदि इसके बाद भी ट्रीट नहीं किया तो पेशेंट को absolute primary angle closure glaucoma हो जाएगा। इसमें पेशेंट पूरी तरह से ब्लाइंड हो जाएगा, परसेप्शन ऑफ लाइट नेगेटिव रहेगा, पर हम फिर भी इसका ट्रीटमेंट करेंगे। क्यों? क्योंकि पेशेंट को पेन होता है। तो इसमें पेनफुल आई रहती है, ब्लाइंड आई रहती है, तो हम क्या करते हैं, रेट्रोबल्बर बल्बर अल्कोहल का इंजेक्शन देते हैं। अल्कोहल के इंजेक्शन से क्या होगा, जो सिलियरी गैंग्लियन है वो डिस्ट्रॉय हो जाएंगे। दूसरा हम करेंगे, चूंकि आईओपी इसमें बढ़ा हुआ रहता है, लगातार आईओपी बढ़ा हुआ रहता है, तो हम सिलियरी एपिथेलियम को डिस्ट्रॉय कर देंगे। और क्या कर सकते हैं, इन्यूक्लिएशन कर देंगे। अगर इनसे भी नहीं हुआ तो इन्यूक्लिएशन, पूरी आईबॉल निकाल देंगे इंक्लूडिंग स्क्लेरा। आगे जाएगा कॉम्प्लिकेशन, अगर इसमें भी किसी ने ट्रीट नहीं किया तो, तो क्या होगा, यहां कॉर्नियल अल्सर डेवलप हो सकता है। क्या डेवलप हो सकता है, कॉर्नियल अल्सर। और लास्ट में कॉर्नियल अल्सर का क्या होगा, परफोरेशन होगा, आईओपी बढ़ा है क्योंकि। और क्या हो सकता है, चूंकि लगातार आईओपी बढ़ा है तो जो स्क्लेरा है वो थिन हो जाएगी और वो बल्ज करेगी, आउट बल्जिंग मतलब स्टेफाइलोमा बन सकता है, लिम्बस पे भी बन सकता है, इक्वेटोरियल भी बन सकता है। आगे एट्रोफिक बल्बाई हो सकता है। एट्रोफिक बल्बाई का मतलब होता है कि लगातार आईओपी बढ़ा रहा तो उसकी वजह से सिलियरी बॉडी डैमेज हो जाएगी, तो वो एक्वस फॉर्मेशन बंद कर देगी और जो आई बॉल में आईओपी फॉल हो जाएगा और आई बॉल सिंक हो जाएगी, तो ये कॉम्प्लिकेशन डेवलप होगी बाद में। तो ये हमने देखा प्राइमरी एंगल क्लोजर डिसीज, और डिसीज में अपन तीनों देख चुके हैं, primary angle closure suspected, primary angle closure, primary angle closure glaucoma, और तीनों के मेन सबसे क्लासिकल फीचर क्या है, डायग्नोस्टिक क्राइटेरिया हमें पक्के याद होना चाहिए। और बाकी अपना एक्यूट कंजेस्टिव ग्लोकोमा एक इमरजेंसी, अ, कंडीशन है, ओकुलर इमरजेंसी कंडीशन है। तो ये हमने कंप्लीट करा primary angle closure disease. Thank you.